दोस्तों ये जो पोधा आप देख रहे हैं बहुत ही चमतकारी पोधा है इसके फायदे जानकर आप हैरान रह जाएंगे अगर आपको ये कहीं भी मिलता है तो आप इसकी छोटी सी भी कटिंग ले आएंगे तो ये प्लांट आपके पास बहुत भर जाएगा इसकी एक छोटी सी भी कटिंग लगाते हैं तो ये बहुत ही आसानी से लग जाता है और बिना मेंटेन करें ये पोधा इतना घना हो जाता है इसको थोड़ी सी भी काट देंगे तो आपके घर में ये बहुत ही फ्लावरिंग देगा अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में बेल आइकन भी दबाए ताकि मेरी आने वाले वीडियो में आप बने रहें तो फ्रेंड साहां बात करते हैं मोसरोज नाइणो क्लोक और इस प्लांट को बहुत सी जगए नौबची का प्लांट भी बोलते हैं और ज़्यादतर इसको घास के तौर पे भी मानते हैं जब हम बचपन में छोटे थे तो हम जादे तर यही प्लांट अपने आखों के सामने हम देखते थे, सभी घरों में यह प्लांट काफी मिलता था, लेकिन इस टाइम पर सहरों में यह प्लांट इतना जादा नहीं देखने को मिलता है, अगर आपके पास यह प्लांट नहीं है तो इसकी जो पत्तियां आपको दिखाई दे रही हैं ये पत्तियां इनका पेश्ट बनाकर आप या इनका रस आप ऐसे तोड़के भी उस जगह पर मल लेंगे तो ये खुजली की जो समस्या है वो तुरंथ ठीक हो जाएगी दूसरा इसका फायदा ये है कि अगर आपके बालो में कोई भी समस्या है बाल जड़ते हैं समय से पहले सफेद हो चुके हैं या और भी कई सारी समस्याई होती हैं बालो में गंजापन आता है तो इसकी जो पत्तियों का पेश्ट बनाकर आप सी काकाई के साथ मिलाकर अपने बालो में लगा कर रख लीजिए और एक घंटे बाद आप उससे सरद हो लीजिए ऐसा करने से आपके जो बालो की समस्या है बालो का जड़ना सफेद होना ये धीरे-धीरे कम हो जाएगा और काफी हद तक ठीक हो जाएगा तीसरा जो बेनेफिट इसका ये है कि अगर आपक चहरे पर भी लगा सकते हैं चहरे की समस्याओं को भी ये प्लांट बहुत काफियत तक बेदा कर देता है और बहुत ही अच्छा प्लांट है अपकी चहरे की रंगत को भी निखारता है